एक और जल शक्ती मंत्राले नल से हर घर जल पहुंचाने की कवायद में जुटा है वहीं दूसरी और विश्वबन जीव कोश यानी WWF की ताजा रिपोर्ट में ये सामने आया है कि आने वाले सालों में भारत गंभीर जल संकट से 2-4 होगा इस रिपोर्ट के अनुसार भारत के 30 शहरों में 2050 तक पानी का बड़ा संकट होगा इसमें दिल्ली, कानपूर, जैपूर, इंदौर, मुंबाई, चंडिगर और लखनाउ जैसे शहर शामिल हैं WWF के जोखिम फिल्टर विशलेशन के अनुसार आर्थिक गतिवीधियों के केंदर 100 शहरों में पानी का गंभीर संकट होगा या रहने वाली 35 करोड के आबादी 2050 तक पानी की गंभीर संकट से 2-4 होगी इससे बशने के लिए ततकाल कारवाई के साथ जलवाईयों परिवर्तन पर तुरंत प्रभाव के साथ काम करने की जरूरत है रिपोर्ट में अनिभारती शहरों के नाम हैं अमरिचसर, पुणे, श्रीनगर, कॉलकाता, बंगलूरू, कोजिकोडा, विशाखपटम, ठाने, नासिक, एमदबार, जबलपूर, हुबली, धारावार, नाकपूर, लुधियाना, जालंधर, धनबाद, धोपाल, गौालियर, सूरत, अलिगर्ड और कन्नूर इस विशलेशन में शहरों को 2030 और 2050 के आधार पर पांच में से नमबर देकर आकलीत किया गया है इसमें तीन से अधिक को समवेदनशील और चार से अधिक नमबर अती समवेदनशील इलाकों में शुमार कर रेटिंग दी गई है इनमें दोनों की श्रेणियों में भारत के 30 शेहरों में कम से कम 3 और उससे अधिक स्कोर मिले जिससे साव जाहिर है कि यहां स्थितियां किस कदर विपरित हैं इनमें सबसाधिक जोखिम वाले स्कोर लुधियाना, चंडिगड, अमरिसर और एहमदाबाद को मिले हैं अगर आप ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सबस्क्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें अगर आप फेस्बुक पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें